असलाम अलेकुम सेकेंडियर आज मैं आपरों के साथ इम्रानियात का चैप्टर नुम्बर 11 के मोस्ट इंपोर्टेंट पेपर के हवाले से जो पेपर में मोस्ट रिपीटिड एमसी की उस हैं सोल करके पताने वाली हूं चैप्टर नुम्बर 11 तो आप लोगों नें वीडियो मर्दम शमारी हुई 1998 में यह क्योंकि 2019 का पेपर है तो आखरी मर्दम शमारी तो अभी 2023 में भी हो रही है पाकिस्तान में पहली मर्दम शमारी हुई 1991 में आबादी के लिहाँ से पाकिस्तान का बड़ा सुभाय पंजाब पाइदाय शमौत और हिज्रत अनासरे आबादी के पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शैर है फैसलाबाद दुनिया का सबसे ज्यादा आबादी वाला मुलक कौन सा है चीन आबादी के लिया से पाकिस्तान का दुनिया में कौन सा नमबर है छटा 1998 की मर्दम शुमारी के मताबिक सबसे कम शराख वंदगी वाला सुबा कौन सा है बलोचिस्तान रखबा के लिए हासे पाकिस्तान का सबसे बड़ा सुबा बलोचिस्तान 1998 की मर्दम शुमारी के मताबिक शेहरों में कितने फीसद आबादी रहती है 32 फीसद 1998 की मर्दम शुमारी के मुताबिक दिहातों में कितने फीसद अबादी रहती है 68 अब तक पाकिस्तान में कितनी मर्दम शुमारियां हो चुकी है 6 यानि कि 2019 तक 6 हो चुकी नहीं उसके बाद भी अब 2023 में भी हो रही है अबादी की शराकों कितने आवाम में मुतासिर करते हैं 3 अबादी के लहाज से दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क कौन सा है भारत अक्वाम मुतहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक 2015 में दुनिया की कौल अबादी थी 7,349 मिलियन बलद्याती अबादी में आजाफे की 38 क्रोड थी 1998 की मर्दम शिमारी के मुताबिक पाकिस्तान में मुतवक्त के शराह हयात है 65 साल तो यहां पे हमारा आज के लेक्चर होता है एक हताँ अमीद है कि आपनों को वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शियर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाँ